MADHYA PRADESH की धरोहर प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है। मेरा नाम है मनीष। प्राचीन काल में अगर कोई व्यक्ति सांसारिक जीवन से निर्लिप्त रहकर प्रार्थना करना चाहता था, चिंतन मनन करना चाहता था, तो उसका स्वाभाविक रुख जंगलों की तरफ जाने का होता था, ताकि वह सांसारिक जीवन से मुक्त रहकर प्रार्थना कर सके, चिंतन मनन कर सके। धीरे धीरे शासकों ने भी उसके प्रार्थना और चिंतन मनन के महत्व को समझा और उसके रहने के स्थानों को विकसित करना शुरू कर दिया। इस दिशा में सबसे प्रारंभिक कदम उठाए सम्राट अशोक ने, जब उन्होंने बिहार की बराबर पहाड़ियों को आजीवक संप्रदाय के ऋषि मुनियों के लिए विकसित किया। धीरे धीरे गुहा स्थापत्य के रूप में, गुफाओं के रूप में ये स्थान विकसित होते चले गए। न केवल इनके स्तंभों पर अलंकरण होता चला गया, बल्कि विभिन्न चित्रकारी से भी ये सज्जित होते चले गए। ऐसा ही एक स्थान MADHYA PRADESH के दक्षिण पश्चिम में हमें प्राप्त होता है, जिसे हम जानते हैं बाघ गुफाओं के नाम से। MADHYA PRADESH की धरोहर प्रोग्राम में आज हमारा यही टॉपिक होगा और इस टॉपिक का नाम होगा बाघ गुफाएं। बाघ गुफाओं का सामान्य चित्र ये आप यहाँ देख सकते हैं। इस टॉपिक के अंतर्गत हमारे चर्चा के विभिन्न पक्ष होंगे। सबसे पहले हम बाघ गुफाओं की भौगोलिक अवस्थिति को जानेंगे, उसके बाद इसके इतिहास के सामान्य पक्षों पर चर्चा करेंगे, फिर इसके स्थापत्यगत संरचनाओं को देखेंगे और अंत में आपके लिए एक प्रश्न होगा। इस प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि बाघ गुफाओं की भौगोलिक अवस्थिति क्या है। ये आप देखिए कि MADHYA PRADESH के दक्षिण पश्चिम में इंदौर से लगभग पश्चिम में एक डिस्ट्रिक्ट पड़ती है, एक जिला पड़ता है धार नाम से, और धार के दक्षिण पश्चिम में लगभग 97 किलोमीटर दूर बाघ गुफाओं की स्थिति है। और यहाँ एक तहसील है कुक्षी नाम की। कुक्षी के लगभग उत्तर में 18 किलोमीटर दूर बाघ गुफाओं की स्थिति है। इन्हें बाघ गुफा इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ इसी के पास से, बाघ गुफाओं के पास से एक नदी बहती है जिसका नाम है बाघ। इस नदी को बाघिनी और बागमती नदी भी कहते हैं। साथ ही ये जो बाघ की भौगोलिक अवस्थिति है ये विंध्य पर्वतमाला के दक्षिणी ढलानों पर स्थित है। और क्योंकि यहाँ एक गांव पड़ता है जिसका नाम बाघ गांव है, इसलिए भी इसे बाघ गुफा के नाम से जाना जाता है। साथ ही विंध्य पर्वतमाला की जिस पहाड़ी को काट करके इस बाघ गुफाओं का निर्माण करवाया गया था, उनको भी बाघ पहाड़ी कहा जाता है। तो विभिन्न आधार है बाघ नाम के। ये इसकी सामान्य भौगोलिक अवस्थिति है। अब हम इसके इतिहास को देखते हैं। बाघ गुफाओं का निर्माण कब करवाया गया? भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के अनुसार बाघ गुफाओं का जो निर्माण है वो 5वीं शताब्दी से 7वीं शताब्दी के बीच कराया गया। लेकिन कुछ अध्ययन ये भी बताते हैं कि इस गुफाओं का जो निर्माण है वो 4थी शताब्दी के उत्तरार्ध में, यानी कि 350 ईस्वी के बाद, और 6ठी के चौथी शताब्दी के, माफ करिएगा, चौथी शताब्दी के पूर्वार्ध यानी गुप्त साम्राज्य के प्रारंभ से लेकर के छठी शताब्दी के उत्तरार्ध यानी 550 के बाद तक इसके निर्माण के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि गुहा स्थापत्य का एक महत्वपूर्ण स्थान है बाघ गुफा। इसका मतलब यह है कि चट्टानों को काटकर rock cut architecture, rock cut architecture यानी चट्टानों को काटकर जो गुफाएं बनाई गई वो स्थापत्य का एक विशिष्ट प्रकार है जिसे गुहा स्थापत्य के अंतर्गत जिसकी गिनती होती है। यहाँ से एक शिलालेख की भी प्राप्ति होती है और ये शिलालेख एक ताम्रपत्र पर मिला है। एक अध्ययन ये बताता है कि एक शिलाखंड पर यानी पत्थर पर ये लेख की प्राप्ति होती है और एक अध्ययन ये बताता है कि ताम्रपत्र पर एक लेख लिखा हुआ था। और ये जो शिलालेख है ये माहिष्मती के एक राजा सुबंधु का है, सुबंधु। और इस ताम्रपत्र से ये प्राप्त होता है कि सुबंधु ने यहाँ के गांव के निवासियों और अधिकारियों दोनों को ये निर्देश दिया कि बाघ गुफा में रहने वाले बौद्ध भिक्षुओं को किसी भी तरह से बौद्ध भिक्षुओं की मदद की जाए और साथ ही वे जो कार्य कर रहे हैं उनमें किसी प्रकार की बाधा यानी उनके कार्यों को निर्बाध किया जाए, किसी प्रकार के उनके कार्यों में बहुत बाधा नहीं पहुंचाई जानी चाहिए। जैसा कि हम आगे अध्ययन करेंगे कि जो bagh ki gufayen हैं ये बौद्ध धर्म की महायान शाखा से जुड़ी हुई है। महायान शाखा कौन सी शाखा थी? जो बुद्ध को ईश्वर के रूप में स्वीकार करती है। और बौद्ध भिक्षुओं के लिए, बौद्ध भिक्षुओं के रहने के स्थान जिनको हम विहार कहते हैं और जहां पर बौद्ध भिक्षु पूजा कर सकें जिनको हम चैत्य कहते हैं, विहार और चैत्य के रूप में इन गुफाओं का निर्माण करवाया गया था। तो यहां से एक शिलालेख की प्राप्ति होती है जो माहिष्मती के राजा सुबंधु से संबंधित है, जो गांव और वहां के अधिकारियों को निर्देश दे रहे हैं कि किसी भी प्रकार से बौद्ध भिक्षुओं के कार्यों में कोई अड़चन नहीं आनी चाहिए और साथ ही यहाँ इनके रहने के लिए वो एक गांव की पट्टी को भी दान करते हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार एक बौद्ध भिक्षु दत्तका के द्वारा इन बौद्ध बाघ की गुफाओं का निर्माण करवाया गया था, दत्तका द्वारा। जैसा कि आप जानते हैं कि गुप्त काल में ही हिंदू धर्म के पुनरुत्थान के साक्ष्य प्राप्त होते हैं और धीरे धीरे बौद्ध धर्म हाशिए पर चला गया और हिंदू धर्म पुनः भारत में प्रमुख होता चला गया और बौद्ध धर्म हाशिए पर गया।
बौद्ध धर्म के हाशिए पर जाने के बाद इन गुफाओं की स्थिति भी लगातार विकृत होती चली गई और इन्हें इतिहास के पन्नों में कहीं ना कहीं भुला दिया गया। 1818 में ब्रिटिश शासनकाल के दौरान लेफ्टिनेंट डेजरफील्ड द्वारा इन गुफाओं की पुनः खोज की गई और उन्होंने लिटरेरी ऑफ बॉम्बे में एक पत्र प्रकाशित किया जो उनके यहाँ दौरे से संबंधित था, जिनमें इन बाघ गुफाओं का पुनः वर्णन किया गया। साथ ही एक बड़ी इन गुफाओं के संदर्भ में जो बड़ी बात हुई वो ये कि 1854 में डॉक्टर इम्पे द्वारा यहाँ का दौरा किया गया और इनके द्वारा इस संदर्भ में बाघ गुफाओं के संदर्भ में एक पुस्तक प्रकाशित की गई, जिसके बाद बाघ गुफाएं पुनः इतिहास के पटल पर आ गई। अब हम इसके स्थापत्य से संबंधित कुछ संरचनाओं को देखते हैं। सबसे पहले तो हमें यही जानना होगा कि जैसे हमने भीमबेटका की गुफाओं की चर्चा की थी, भीमबेटका की गुफाओं में हमने क्या देखा था कि ये प्रागैतिहासिक काल और मध्य पाषाण काल से संबंधित गुफाएं हैं, जहां पर उस समय का मनुष्य रहता था और इन गुफाओं में विभिन्न तरह के शैल चित्र पाए गए हैं जो उसके उस समय के जीवन के विभिन्न पक्षों पर प्रकाश डालते हैं। लेकिन उन गुफाओं का निर्माण वे प्राकृतिक गुफा थी, उन गुफाओं का निर्माण प्रागैतिहासिक काल के मनुष्य ने नहीं किया था। जबकि जो बाघ में गुफाएं हैं या इसी तरह की बाघ के साथ अन्य गुफाएं हैं, चाहे वो अजंता की गुफाएं हैं, कार्ले की गुफाएं हैं, नासिक की गुफाएं हैं, जो बौद्ध भिक्षुओं के रहने और उनके प्रार्थना स्थल के रूप में विकसित की गई थी, ये प्राकृतिक नहीं थी बल्कि अलग अलग व्यक्तियों और शासकों के द्वारा निर्मित करवाई गई थी। और ये बलुआ पत्थर की चट्टानों से निर्मित थी, यानी रॉक कट, जिसकी अभी अभी हमने बात की थी, रॉक कट आर्किटेक्चर, बड़ी बड़ी चट्टानों को काट करके इनको निर्मित किया गया था। जैसे आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से बलुआ पत्थर के चट्टान है और इसको काट कर इन गुफाओं का निर्माण करवाया गया था। ये सभी गुफाएं विहार और चैत्य के रूप में है, जैसा कि अभी हमने बताया कि किस तरह से बौद्ध भिक्षुओं के रहने के स्थान को विहार कहते थे और उनके प्रार्थना करने के स्थान को चैत्य। और इस चैत्य में या तो वो स्तूप के रूप में पूजा करते थे या बुद्ध की ईश्वर रूप में पूजा करते थे, या तो स्तूप रूप में या बुद्ध की मूर्ति के रूप में पूजा होती थी। सबसे महत्वपूर्ण गुफा जो बाघ से हमें प्राप्त होती है वो है गुफा नंबर 4। एक और विशिष्ट तथ्य पर प्रकाश डालना जरूरी है कि यहाँ पर जो टोटल गुफाएं पाई गई हैं बाघ में, उनकी संख्या 9 है, जिनमें से 5 गुफाएं क्षतिग्रस्त हो चुकी हैं और 4 गुफाएं ही ऐसी हैं जिनका संरक्षण किया जा सका है। इनमें सबसे महत्वपूर्ण संख्या जैसे गुफा नंबर 2 से गुफा नंबर 5 तक ये जो 4 गुफा है मुख्यतः यही बची हैं। बाकी गुफा नंबर 1, 6, 7, 8 और 9 सामान्य रूप से क्षतिग्रस्त हो चुकी हैं। सबसे महत्वपूर्ण गुफा गुफा नंबर 4 है, जिसको हम rangmahal भी कहते हैं। इस गुफा की विशिष्ट बात क्या है? इस गुफा की विशिष्ट बात यह है कि इस गुफा में प्रवेश करने के 3 द्वार हैं। जैसा आप देख सकते हैं कि एक द्वार ये है, एक द्वार ये है और एक द्वार इधर है। साथ ही 2 खिड़कियां हैं इस गुफा में के अंदर। एक गुफा यहाँ, गुफा के अंदर यहाँ भी एक खिड़की है। और सबसे मुख्य दरवाजा जो है इसका वो यही है, जिसको सबसे बेहतरीन दरवाजा माना जाता है। बहुत सुंदर देखने में लगता है। यहाँ जाने वाले जो यात्री हैं, जो पर्यटन करने यहाँ जाते हैं, उनके लिए भी सबसे महत्वपूर्ण दरवाजा यही माना जाता है। साथ ही यहाँ अलग अलग प्रकार के स्तंभ हैं और इन स्तंभों पर तरह तरह के डिजाइन भी बनाए गए हैं। और वो डिजाइन किस तरह के हैं हम आगे भी देखेंगे, लेकिन इस तरह का आप देखें किस तरह से सर्पिला आकार में इसको डिजाइन किया गया है इन स्तंभों को। तो गुफा नंबर 4 सबसे महत्वपूर्ण गुफा मानी जाती है। इसके अलावा अलग अलग तरह के भित्ति चित्र हैं, यानी दीवारों पर बनाए गए चित्र हैं, जो मुख्यतः टेम्परा टेक्निक के माध्यम से बनाए गए हैं। टेम्परा टेक्निक क्या होती थी? ये भूरे नारंगी रंग का एक बहुत मोटा मिट्टी का प्लास्टर होता था, मिट्टी का प्लास्टर, और इसी पर कलात्मक ढंग से चित्रों का निर्माण होता था। और जब इस तरह से कलात्मक ढंग से चित्रों का निर्माण करवाया जाए तो इस टेक्निक को कहते हैं टेम्परा टेक्निक। यहाँ फूल पत्तियों का आप निर्माण देख सकते हैं कि किस प्रकार से दीवारों पर फूल पत्तियों का भित्ति चित्र बनाए गए हैं। इसी तरह से स्तंभ पर आप भित्ति चित्र का उदाहरण देख सकते हैं। इसी तरह से यहाँ एक दीवार पर एक पैनल के अंतर्गत आप भित्ति चित्र का उदाहरण देख सकते हैं। और इसमें जिन रंगों का यहाँ इस्तेमाल किया गया है ये प्राकृतिक रंग थे, यानी अलग अलग तरह के पौधों और सब्जियों का से निकाले गए रंगों का चित्रों के अंतर्गत इस्तेमाल किया गया था। साथ ही यहाँ जो दीवारें हैं इन दीवारों पर आप ये नक्काशी भी देख सकते हैं। तो भित्ति चित्रों के साथ साथ दीवारों पर नक्काशी के भी प्रमाण मिलते हैं।
इसी तरह से एक सर्वोत्तम संरक्षित गुफा जो मानी जाती है वो गुफा नंबर 2 मानी जाती है, जिसे पांडव गुफा और गोसाई गुफा भी कहा जाता है। इस गुफा की खास बात यह है कि इसका जो मुख्य कक्ष है, इस कक्ष में बौद्ध भिक्षु धार्मिक संभाषण किया करते थे, यानी बैठ करके उनके जो मुख्य बोधिसत्व बौद्ध भिक्षु होते थे वो यहाँ प्रवचन भी देते थे। और इसी जो ये इस तरह के स्तंभ बने हुए हैं, इन पर सर्पिलाकार डिजाइन आप देख सकते हैं। और ये इस तरह के यहाँ 6 स्तंभ थे। 6 स्तंभ के साथ साथ जब आप इसमें अंदर की तरफ जाएंगे तो ये चैत्य यानी प्रार्थना स्थल हुआ करता था और यहाँ जो प्रार्थना होती थी ये एक स्तूप की प्रार्थना हुआ करती थी। बौद्ध भिक्षु यहाँ बैठ करके ध्यान और जैसा कि मैंने बताया कि धार्मिक संभाषण सुना करते थे। इसी के बराबर में अलग अलग तरह की मूर्ति कला के प्रमाण भी मिलते हैं और साथ ही यहाँ बौद्ध भिक्षुओं के चित्र भी प्राप्त होते हैं। ये बौद्ध भिक्षुओं के चित्र इसी ही के बराबर में यहाँ आप देख सकते हैं। बोधिसत्वों की आकृति भी यहाँ प्राप्त होती है। इसी तरह से एक गुफा है, गुफा नंबर 3। ये गुफा एक विहार था, यानी बौद्ध भिक्षुओं के रहने का स्थान था। इसमें चैत्य के प्रार्थना कक्ष के प्रमाण नहीं है और इसमें एक आकृति प्राप्त होती है जो गणपति के आकार की है और इसको स्थानीय लोग hathikhana भी कहते हैं, hathikhana. इसमें भी अलग अलग तरह की नक्काशी के प्रमाण मिलते हैं। एक गुफा और है, गुफा नंबर 5। गुफा नंबर 5 न तो विहार के रूप में है और न ही चैत्य के रूप में है, न ही प्रार्थना कक्ष के रूप में है, बल्कि इसे स्थानीय लोग एक पाठशाला के रूप में परिभाषित करते हैं। और ये विहार और चैत्य के रूप में इसलिए नहीं है कि न तो यहाँ किसी कक्ष की प्राप्ति होती है और न यहाँ किसी प्रार्थना स्थल जैसे किसी मूर्ति या स्तूप की प्राप्ति यहाँ नहीं होती और इसलिए इसे न तो विहार और न ही चैत्य के रूप में परिभाषित किया गया है, बल्कि एक पाठशाला के रूप में माना गया है। अंत में आपके लिए एक प्रश्न है। प्रश्न क्या है? बाघ गुफाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है या है? सबसे पहला आपका कथन है, इन गुफाओं का निर्माण गुप्त काल में किया गया था। दूसरा कथन है, ये गुफाएं बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। तीसरा कथन है, बौद्ध भिक्षुओं के रहने एवं प्रार्थना करने के लिए इन गुफाओं का निर्माण कराया गया था। आपके ऑप्शंस हैं केवल एक, केवल एक और तीन, केवल दो और तीन, सभी कथन सही है। इस प्रश्न का उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिए। फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।